मैं इसमें सिर्फ इतना ही कहना चाहरा हूँ यह योजबानू के लिए बहुत अपुन योजबानू को सेना में भरती होने के लिए सेना में अपनी सेवाएं देने के लिए एक सुनहरा अफसर है और वैसे भी नौजबानू के बीच में देशबक्ती की भावना को जागरित करना उनको देशबक्ती के इस काम में लगाना ये भी एक मकसद जो है इस जोजबान के मादियों से जो है वो साकार होता है और दूसरी बात चार साल की सेवाएं देने के प्रश्चात 25 प्रतिशत उसके बावजूद भी सेना में नेमित रूप से आगे काम करेंगे बागी के लोग बागी के जो हमारे जवान होंगे उनको दूसरे क्षिशत्र में ऐपॉर्च्वूनिट्यव देने के लिए केंदर सरकार पcommittee और प्रदीश सरकार पिक साहर कर दो है उनके लिए कहां कहां को priority दे सकते हैं प्रात्मित्ता दे सकते हैं ताकि जाए वो पुलीस है डूमगाट है लगए लग डिपार्टमेंट में कहां इस बरकार से उनके लिए सकते हैं तो multiple options उनके पास होंगी और जिस तरह से राजनेती करने सारे विशे का करने की कोशिश हो रही है मैं समझता हूं कि इस तरह से राजनेती करने से उनका भला नहीं होने वाला है नौजवानों के लिए जतना मोधी जीन ने किया जतना मोधी जीन ने सोचा और स्वाल ही पेदा नहीं होता है कि नौजवान की भावनाओं को आहत होने देंगे हमारे देश के ये शस्यस भी बढ़ान मंतरी ये भाव ही नहीं है उनका हमेशा नौजवानों के प्रति उनको साहित करना, उनको आगे बढ़ाना, उनको मजबूत करना, उनको दिशा देना और देश के काम में उनको लगाना ये बैसरा है और नौजवान भी उनको दिल से चाहता है